नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे Dr Mehta's Classes के यूट्यूब चैनल पर। और जैसा कि आपको पता है, हम साइंस के लाइव सेशन ले रहे हैं और इसमें मैं यानी कि आपको साइंस के अलग-अलग जो टॉपिक्स है वो उसके रिलेटेड जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस है वो करवा रहा हूँ। आज के सेशन में हम बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक जो लेने वाले हैं वो है ब्लड circulatory system, रक्त पर, परिसंचरण तंत्र के बारे में हम बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्वेंटी क्वेश्चन आज लेने वाले हैं। तो हमसे जुड़ जाइए और जल्दी से जल्दी लिंक को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि और भी ज़्यादा लोग हमसे जुड़ पाए, और वीडियो को लाइक कर दीजिए क्योंकि आज का सेशन बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है और बहुत अच्छे क्वेश्चन मैं लेके आया हूँ, तो हम देखने वाले हैं। तो एक बार तो आप सबसे पहले मुझे बता दें कमेंट करके कि मेरी वॉइस क्लियर आ रही है या नहीं। अगर मेरी वॉइस क्लियर है तो आप बता दीजिए कमेंट में। जल्दी से आप लिंक को शेयर कर दें अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने ग्रुप में, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ पाएँ और हम आज के इस इंटरेस्टिंग सेशन को शुरू कर पाएँ। लास्ट के जो सेशन हुए थे उसमें हमने स्केलेटल सिस्टम के बारे में बात करी थी। आज का जो सिस्टम, आज का जो लाइव सेशन है इस, इसमें हम ब्लड circulatory system यानी कि रक्त परिसंचरण तंत्र के बारे में बात करने वाले हैं। इसके आगामी जो एग्ज़ाम होने वाले हैं, आप जिस जो भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, चाहे लेब असिस्टेंट है, चाहे रीट है, फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड, कोई से भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें साइंस का पोर्शन आ रहा है, तो वो ये जो लाइव सेशन अरेंज हो रहे हैं उसमें ये सारे जो क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी सिद्ध होने वाले हैं। तो आप जल्दी से जल्दी जुड़ जाइए और बने रहिए हमारे साथ। और क्योंकि ये सारे जो क्वेश्चन जो हम ले रहे हैं वो किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए हैं और एग्जाम के परिप्रेक्ष्य से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम लेके आ रहे हैं। तो आप जुड़ेंगे तो मुझे पूरा विश्वास है कि आपके लिए ये फ़ायदेमंद साबित होगा। जैसा कि आपको पता, थोड़ा सा मैं इंस्टीट्यूट के बारे में बता दूं। जैसा कि आपको पता ही होगा कि Dr Mehta's Classes Udaipur में हमारा ऑफलाइन सेंटर है और पिछले 20 सालों से डॉक्टर मेहता सर और उनकी पूरी टीम बहुत ही अच्छा शिक्षा के क्षेत्र में पढ़ा रहे हैं और बहुत सारे सिलेक्शन दिए हैं और अभी भी बहुत सारे स्टूडेंट हमारे यहाँ पे तैयारी कर रहे हैं। अगर आप भी ऑफलाइन सेंटर में तैयारी करना रहकर अगर तैयारी करना चाहते हैं तो उदयपुर सेंटर आ सकते हैं। और हमारे Dr Mehta's Classes का ऑनलाइन ऐप भी है। जो भी आप एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे लेब असिस्टेंट है, चाहे रीट है, फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड, तो आप उसके उससे रिलेटेड कोर्स भी परचेज कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों आज शुरू करते हैं आज का जो लाइव सेशन है।
चलिए शुरू करते हैं आज का लाइव सेशन, जो कि है ब्लड circulatory system, है ना, रक्त परिसंचरण तंत्र। सबसे पहले शॉर्ट में बताना चाहूँगा रक्त परिसंचरण तंत्र होता क्या है और ये क्यों ज़रूरी है हमारी बॉडी में। देखिए, ह्यूमन जो है वो मेमेलिया में आता है और मेमेलिया जो है हाईली डेवलप्ड ऑर्गेनिज्म माना जाता है, ठीक है। हमारे बॉडी में यूँ तो फर्स्ट ईयर। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं आज का सेशन। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, फेफड़ों से हृदय में पल्मोनरी शिरा द्वारा आने वाले रक्त में क्या अधिक होगा, आपको बताना है। फेफड़ों से जो पल्मोनरी शिरा आ रही है उसमें क्या अधिक होगा। फर्स्ट ऑप्शन दे रखा आरबीसी उसमें ज्यादा होगी, आरबीसी पर एमएल ब्लड में ज्यादा होगी, या फिर हीमोग्लोबिन पर एमएल ब्लड में ज्यादा होगा, या फिर ऑक्सीजन पर एमएल ज्यादा होगी, या न्यूट्रिएंट ज्यादा होंगे। जल्दी से कमेंट करके बताइए। सभी को गुड इवनिंग। जल्द जल्दी से आप लिंक भी शेयर कर सकते हैं और आंसर बताइए, बता सकते हैं कमेंट करके। फर्स्ट क्वेश्चन जो आपको दिख रहा है इसका आंसर आपको बताना है। फर्स्ट क्वेश्चन पूछा है ब्लड रिटर्निंग, जो फेफड़ों से हृदय में पल्मोनरी शिरा द्वारा जो आने वाला रक्त होता है उसमें क्या अधिक होगा, आरबीसी ज़्यादा होगी उसमें, या फिर ऑक्सीजन ज़्यादा होगी, या फिर हीमोग्लोबिन ज़्यादा होगा, या फिर न्यूट्रिएंट ज़्यादा होगा। आपको कमेंट करके बताना। फर्स्ट क्वेश्चन जो आपको दिख रहा है ब्लड circulatory system, आज का जो टॉपिक जैसा कि आपको पता है ब्लड circulatory system से रिलेटेड जो अच्छे क्वेश्चन है जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं वो वाले क्वेश्चन हम ले रहे हैं, तो आप जल्दी से जल्दी कमेंट करके बताइए। तबस्सुम बता रहे हैं, सी बोल रहे हैं, यानी कि ऑक्सीजन पर एमएल ब्लड में ज़्यादा होगी। चलिए जल्दी से कमेंट करके बताइए आप। फर्स्ट क्वेश्चन आज का देख रहे हैं हम। फर्स्ट क्वेश्चन, पल्मोनरी वेन से जो ब्लड आ रहा है, थ्रू जो ब्लड आ रहा है उसमें क्या ज़्यादा होगा, है ना। फेफड़ों से हृदय में पल्मोनरी शिरा द्वारा आने वाले ब्लड में क्या ज़्यादा होगा, आरबीसी ज़्यादा होगी, हीमोग्लोबिन ज़्यादा होगा, या फिर न्यूट्रिएंट ज़्यादा होगा, या फिर ऑक्सीजन ज़्यादा होगा, क्या ज़्यादा होगा? अंजलि ऑक्सीजन बता रहे हैं। चलिए देखते हैं, दोनों का बिल्कुल सही जवाब है। आ, ऑक्सीजन उसमें ज़्यादा होगा, है ना, सी इसका करेक्ट आंसर होगा। आ, क्यों होगा, देखिए शॉर्ट में अगर देखें तो ये हमारा heart है। heart में जैसा कि आपको पता है चार चैम्बर्स होते हैं, ठीक है। याद रखने का एक छोटा सा हिंट है, आपको याद रखना रवि लवी, क्या याद रखना? रवि लवी, आर ए आर वी, है ना, एल ए और एल वी, है ना, एल वी। आपको ये याद रखना है, अपने human heart में फोर चैम्बर्स होते हैं, तो आपको याद रखना है रवि लवी, ठीक है। ये चारों चैम्बर्स हो गए। अब अब क्या होगा, अब आपको मिलाना है ना, तो यहाँ से आपको स्टार्ट करना है। इसका डायग्राम आपको पहले से याद होना चाहिए, डायग्राम के याद होगा तो आप कॉन्सेप्ट अच्छे से और समझ पाएंगे, है ना, और आपको याद भी रहेगा। सबसे पहले बॉक्स बनाना, उसमें चार चैम्बर बना दिए, फिर रवि और लवी कर दिया आपने, ठीक है। फिर क्या करना आपको, यहाँ से एलवी लेफ्ट वेंट्रिकल से स्टार्ट करना है। लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में क्या आएगी, बॉडी आएगी, मतलब बॉडी को सप्लाई करेगी, ठीक है। ये यहाँ से जो ब्लड सप्लाई होगी वो पूरी बॉडी को होगी, ठीक है। फिर बॉडी से होके आपको ये जाएगी आर वे आर ए में, है ना, राइट एट्रियल में। फिर राइट वेंट्रिकल जो होगा यहाँ से ब्लड जाएगा, बीच में लंग्स आ जाएंगे इसमें, ठीक है, और फिर जाएगा एल ए में, ठीक है। ये डायग्राम आपको याद रखना, सिंपल है, अल्टरनेट मिलाना आपको। ये बॉक्स है तो इसका अल्टरनेट बॉक्स ये है तो इसको आपको मिलाना है। फिर ये बॉक्स लिया तो इसका अल्टरनेट बॉक्स ये होगा तो मिलाना। एलवी वाले बॉक्स के बीच में बॉडी आएगी, मतलब लेफ्ट वेंट्रिकल से बॉडी में सप्लाई होगी और राइट वेंट्रिकल से लंग्स में सप्लाई होगी, है ना। तो अभी जो क्वेश्चन था वही था कि लंग्स के थ्रू जो वेंस आएगी वो उसमें क्या होगा, क्योंकि लंग्स में अपने अपने को पता है कि अपन क्या रेस्पिरेशन के थ्रू ऑक्सीजन ले रहे हैं और CO2 छोड़ रहे हैं, तो ऑक्सीजन यहाँ आ गई तो लंग्स क्या क्या लंग्स ने ऑक्सीजन उस ब्लड में मिक्स कर दी, तो फिर यहाँ से जो ब्लड पास होगा उसमें क्या होगा, ऑक्सीजन रिच होगा। यही तो क्वेश्चन था। चलिए आगे बढ़ते हैं। सभी को नमस्ते। चलिए आज के सेशन का दूसरा क्वेश्चन हम ले रहे हैं, सेकंड क्वेश्चन है ना। फर्स्ट heart साउंड is, प्रथम जो हृदय ध्वनि जो होती है उसके बारे में पूछ रहे हैं, ठीक है। इसके बारे में आपको बताना फर्स्ट heart साउंड कौन सा है। फर्स्ट ऑप्शन है सिस्टोल के अंत में लब ध्वनि आती है, दूसरा ऑप्शन है सिस्टोल के अंत में डब की ध्वनि, और तीसरा ऑप्शन है सिस्टोल के प्रारंभ में लब ध्वनि, और चौथा ऑप्शन है सिस्टोल के प्रारंभ में डब ध्वनि, है ना। फर्स्ट जो heart साउंड होती है ना, आपको पता होगा हमारे heart में दो टाइप की साउंड आती है, ठीक है। एक तो होती है लब और एक होती है डब, ठीक है। ये दो साउंड होते हैं। तो यहाँ पे पूछा लब के बारे में, लब की जो साउंड आती है वो कब आती है ना, ये आपको बताना है। सेकंड क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत सारे एग्जाम में पूछा गया है। आपको बताना है लब का जो साउंड होता है वो कब आता है। Thank you Sukhdev ji. चलिए बताइए, जल्दी से आंसर दीजिए।
सेकंड क्वेश्चन का आंसर आपको बताना है। फर्स्ट लब साउंड जो होता है heart में दो साउंड प्रोड्यूस करता है अपना, लब और डब, है ना। आपको बताना है फर्स्ट जो heart साउंड है वो कब प्रोड्यूस होता है, है ना। सुगना सी बोल रहे हैं, पूजा प्रजापति सी बता रहे हैं, जल्दी से कमेंट करके बताइए। तबस्सुम सी बोल रहे हैं। चलिए देखते हैं इसका फर्स्ट जो heart साउंड जो होता है लब का होता है, और लब का जो साउंड होता है वो होता है बिगनिंग ऑफ सिस्टोल, है ना। सिस्टोल की जो बिगनिंग होती है अब उसके टाइम में लब का साउंड आता है ना। सिस्टोल क्या होता है? कॉन्ट्रेक्शन जो होता है heart के जो अलग, अभी अपन ने देखे थे चार चैम्बर देखे थे, इन चैम्बर में क्या होता है कॉन्ट्रेक्शन और रिलैक्सेशन, दो प्रोसेस होती है, कॉन्ट्रेक्शन और रिलैक्सेशन, कॉन्ट्रेक्शन रिलैक्सेशन। कॉन्ट्रेक्शन को अपन बोलते हैं सिस्टोल, और जो रिलैक्सेशन जो होता है उसको बोलते हैं डायस्टोल, है ना। तो जब कॉन्ट्रेक्शन जो होता है उसके टाइम में जो एक साउंड प्रोड्यूस होती है उसको बोलते हैं लब, है ना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी। चलिए वेरी गुड, चलिए आगे बढ़ते हैं। आज की क्लास का थर्ड क्वेश्चन ध्यान से सुनिए। In the heart of the mammal the bicuspid valve is situated between. Bicuspid आपको बताना है जो human में बाइकस्पिड जो वॉल होते हैं वो कहाँ पे होते हैं, है ना। बाइकस्पिड वॉल स्तनधारी के हृदय में कहाँ पे उपस्थित होता है, है ना। फर्स्ट ऑप्शन जो है लेफ्ट ऑरिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल, है ना। ऑरिकल जो एट्रियम को ऑरिकल भी बोलते हैं ना, आलिंद जो होता है उसको एट्रियम भी बोलते हैं और ऑरिकल भी बोलते हैं, कंफ्यूजन नहीं होना, है ना। फिर बी देखिए post caval and right caval, और सी है right auricle and left auricle, sorry हाँ लेफ्ट ऑरिकल, और डी वाला ऑप्शन है right ventricle and pulmonary aorta. जल्दी से कमेंट करके बताइए थर्ड का आंसर। बाइकस्पिड वॉल पूछा है, बाइकस्पिड जो वॉल है वो मैमल्स में कहाँ पे होता है, मैमल्स का जो heart है वहाँ उसकी जो प्रेजेंस आपको बतानी है कहाँ पे वो प्रेजेंट होता है बाइकस्पिड वॉल। जल्दी से कमेंट करके बताइए, थर्ड का आंसर आपको बताना है। तबस्सुम ए बता रहे हैं, यानी कि लेफ्ट ऑरिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में बोल रहे हैं। चलिए और बाकी स्टूडेंट भी अपना जवाब दें, जल्दी से कमेंट करिए। बाइकस्पिड वॉल की आपको पोजीशन बतानी है, human जो heart है वहाँ कहाँ पे होता है बाइकस्पिड वॉल, जल्दी से कमेंट करिए।
चलिए देखते हैं। अभी मैंने थोड़ी देर पहले मैंने एक हाँ ह्यूमन heart का जो डायग्राम आपको बताया था, वो डायग्राम आपको हमेशा याद रखना है। सबसे पहले ह्यूमन का जो heart होता है फोर चैम्बर होता है, तो आपको फोर चैम्बर ड्रॉ करने हैं, ठीक है। ये फोर चैम्बर आपने ड्रॉ कर दिए। फिर आपको हिंट बताया था रवि लवी, है ना, Ravi R A R V और एल ए एल वी यानी कि लवी, है ना, ये आपको याद होना चाहिए। अब अभी पूछा बाइकस्पिड के बारे में, है ना। बाइकस्पिड जो होता है वो लवी के बीच में होता है, ऐसे याद रखो। बाइकस्पिड जो होता है वो लवी के बीच में होता है और ट्राइकस्पिड जो होता है वो रवि के बीच में होता है, यानी कि जो लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल जो होगा इसके बीच में बाइकस्पिड यानी दो कस्पिड होंगे, है ना, एक और दो, ठीक है। ये बाइकस्पिड ऐसा होता है और थ्री कस्प, है ना, ये ये ट्राइकस्पिड होगा जो कि आर ए और आर वी के बीच में होगा। और इस बाइकस्पिड को अपन मिट्रल वॉल भी बोलते हैं, ये भी आप ध्यान रखें। बाइकस्पिड को क्या बोलते हैं? बाइकस्पिड को मिट्रल वॉल भी बोला जाता है, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है। याद कैसे रखेंगे? भाई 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 जो होते हैं वो मित्र होते हैं, भाई भाई जो होते हैं वो मित्र होते हैं, है ना। तो बाई कस्पिड है ना, मिट्रल वॉल भी बोलते हैं इसको, ठीक है। तो फर्स्ट जो आंसर होगा वो राइट हो जाएगा इसका। चलिए अब बढ़ते हैं आगे की तरफ। आज के सेशन का फोर्थ क्वेश्चन देखिए। Fourth question, the auriculo auriculo ventricular node in human heart was discovered by, है ना। आपको बताना है कि मानव हृदय की आलिंद और निलय की नोड यानी कि एवी नोड जो है वो उसकी खोज किसने करी, है ना। एवी नोड की खोज किसने करी? हिज ने या फिर लोविस ने या रिंगर ने या विलियम हार्वे ने? आपको जल्दी से बताना है एवी जो नोड है उसकी खोज किसने करी। फोर्थ का आंसर बताइए। फोर्थ का आंसर आपको बताना है। एवी नोड के बारे में पूछा है तो एवी नोड एवी नोड की खोज किस साइंटिस्ट ने करी? हिज ने करी या फिर लोविस ने करी या रिंगर ने करी या फिर विलियम हार्वे ने करी? जल्दी से कमेंट करके बताइए। फोर्थ का आंसर सुगना फोर्थ का ए बता रहे हैं, यानी कि हिज बोल रहे हैं। कमेंट करते जाइए। आज के सेशन का फोर्थ क्वेश्चन हम ले रहे हैं, मानव हृदय की आलिंद निलय नोड, है ना। एवी नोड की खोज किसने करी ये पूछा गया है, आपको बताना है। Option A His, option B Lewis ने करी, ऑप्शन सी रिंगर और ऑप्शन डी विलियम हार्वे।
चलिए देखते हैं इसका आंसर। इसका जो आंसर होगा वो लोविस ने करी है ना, बी इसका आंसर और राइट आंसर होगा। लोविस ने एवी नोड की खोज करी थी। और यहाँ पे आपको एक दो नाम और आप मैं बताना चाहूँगा। चलिए नेक्स्ट पेज पे बता देते हैं। आपको ये डायग्राम याद रखना है। heart का जो डायग्राम अभी बनाया था, ये अपने चारों चैम्बर हो गए, है ना। अब देखिए ये चारों चैम्बर है, ये आर ए, ये आर वी रवि, ये एल ए और ये एल वी लवी, है ना, रवि लवी। यहाँ पे नोड होता है, एक नोड होता है जिसका नाम होता है S A node, sino auricular node, S A node, है ना। इसकी जो खोज करी थी वो मार्टिन और आर्थर ने करी थी, मार्टिन एंड आर्थर, आर्थर, है ना। फिर यहाँ से जो, जो वोल्टेज शुरू होता है वो जाता है यहाँ तक, है ना। यहाँ पे एक नोड होता है उसको बोलते हैं एवी नोड, है ना, एवी नोड, ठीक है। फिर यहाँ से बंडल ऑफ हिज पे जाता है, बंडल ऑफ हिज. फिर यहाँ से वो ये फाइबर्स होते हैं आगे जिनको बोलते हैं पुरकिंजे फाइबर, पुरकिंजे फाइबर्स, है ना। तो ऐसे करके ये यहाँ से जो विभवांतर जो जनरेट हुआ है ना, इलेक्ट्रिसिटी जो जनरेट हुई है वो पूरे heart में फैल जाती है ना। ऐसे नोड से स्टार्ट होती है, फिर एवी नोड, फिर बंडल ऑफ हिज, फिर पुरकिंजे फाइबर, ठीक है। तो ऐसे नोड की जो खोज करी थी वो, वो करी थी किसने करी, आर्ट मार्टिन एंड आर्थर ने, है ना। और इसकी तो पता ही है, अभी आपने देखा था लोविज ने करी थी, ठीक है। और बंडल ऑफ हिज की खोज करी थी हिज ने करी थी, इसलिए इसका नाम हिज बोला, बंडल ऑफ हिज नाम इसलिए दिया क्योंकि हिज ने इसकी खोज करी। और पुरकिंजे फाइबर की पुरकिंजे ने करी, इसलिए इसका नाम दिया पुरकिंजे फाइबर, है ना। तो ये डायग्राम आपको याद होना चाहिए। चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ। आज के सेशन का फिफ्थ क्वेश्चन ले रहे हैं हम। The heart of healthy man beats normally per minute, है ना। जो एक हेल्दी मैन है उसका heart पर मिनट कितनी बार धड़कता है ये आपको बताना है, है ना। साठ से सत्तर टाइम या सत्तर से अस्सी टाइम या अस्सी से नब्बे टाइम या पिचासी से पचानवे टाइम, है ना। आपको बताना, कमेंट करके जल्दी से बताइए। फिफ्थ क्वेश्चन पे आ गए हम आज के सेशन पे, जल्दी से कमेंट करके बताइए आप। सुगना फिफ्थ का बी बता रहे हैं, पूजा प्रजापत बी बोल रहे हैं, कमेंट करते जाइए आप। मनुष्य के जो हृदय है सामान्य रूप से प्रति मिनट कितनी बार धड़कता है, पूछा गया, सिंपल क्वेश्चन है। 60 से 70 टाइम, 70 से 80 टाइम, 80 से 90 या पचासी से पचानवे टाइम, है ना, आपको बताना है। पूजा प्रजापति बी बता रहे हैं, रचना कलाल बी बोल रहे हैं। जल्दी से कमेंट करके बताते जाइए। तो देखते हैं इसका राइट आंसर क्या होगा, है ना। आपको पता ही होगा, छोटी क्लासों में भी हमने पढ़ा है ये। एक मिनट में हमारा जो heart होता है वो 72 टाइम लग एवरेज होता है ना। तो 70 से ये रेंज ये हो जाएगी, तो इस फाइव फिफ्थ का जो राइट आंसर होगा वो बी हो जाएगा, है ना। चलिए, मोस्ट ऑफ स्टूडेंट का सही है, गुड। आगे बढ़ते हैं, आज की क्लास का सिक्स क्वेश्चन ले रहे हैं हम, nature of valves in the heart. हृदय में वॉल जो होते हैं उसकी, उसका नेचर कैसा होता है ना, मेम्ब्रेनस होते हैं, मस्कुलर होते हैं या टेंडिनस होते हैं या लिगामेंटस होते हैं, आपको बताना है, है ना। मनुष्य, सॉरी, मनुष्य के जो हृदय में जो वॉल होते हैं उसके बारे में पूछा है, है ना। वॉल क्या होता है? वॉल देखो एक ऐसी संरचना होती है जिसमें क्या अपना, जैसे ये हमारी ब्लड की blood vessel है ना। अब इसमें क्या होता है, ब्लड का फ्लो हो रहा है तो ब्लड का फ्लो बैक फ्लो नहीं हो, मतलब ब्लड अगर इधर से जा रहा है तो वापस रिटर्न नहीं आए, उसके लिए क्या होता है, नेचर ने हमें हमारे बॉडी में वॉल बनाया है ना, वॉल्व। और वॉल्व जनरली किसमें होता है, वेंस में होंगे हमेशा, ध्यान रखना, ठीक है, वेंस में होते हैं। अब इसका नेचर पूछा है, मेम्ब्रेनस है या मस्कुलर है या टेंडिनस है या लिगामेंटस है, आपको बताना है। जल्दी से कमेंट करते जाइए आप। सिक्स का आंसर बताना है आपको। चार, चार, चार। सिक्स का आंसर आपको बताना है। चलिए देखते हैं सिक्स का आंसर क्या होगा। हमारे जो heart में जो वॉल होते हैं वो जनरली किसमें होते हैं, वेंस में होते हैं, है ना। आर्टरी में कभी भी वॉल नहीं होता है। एक चीज़ तो, एक कॉन्सेप्ट आपको ये ध्यान रखना है, हमेशा वेंस में ही होंगे, है ना। और इसका जो नेचर होता है वह कैसा होता है, मेम्ब्रेनस, है ना। कैसा होता है, मेम्ब्रेनस। चलिए आगे बढ़ते हैं, आज की क्लास का सेवन्थ क्वेश्चन देखते हैं। स्तनियों में ऐसे नोड, सेवंथ क्वेश्चन बताना है, स्तनियों में एसए नोड के द्वारा हृदय आवेग प्रारंभ होता है, अतः इसे कहते हैं, है ना। एसए नोड से जो हमारा आवेग जो है स्टार्ट हो रहा है, इसको क्या बोलेंगे? कोलिनर्जिक बोलेंगे या एड्रीनर्जिक बोलेंगे या न्यूरो न्यूरोजेनिक बोलेंगे या मायोजेनिक बोलेंगे, ठीक है, आपको बताना है, जल्दी से कमेंट करके बताइए। सेवंथ का आंसर आपको बताना है। इस एसए नोड, अभी थोड़ी देर पहले ही जो heart का मैंने डायग्राम बनाया था, ठीक है, यहाँ से एसए नोड से स्टार्ट होता है आवेग, आवेग जो होता है एसए नोड से स्टार्ट होता है, फिर एवी नोड पे जाता है, फिर बंडल ऑफ his पे जाता है और फिर पुरकिंजे फाइबर पे जाता है। तो एसए नोड से स्टार्ट हो रहा है, तो ये इस टाइप का जो heart होगा उसको क्या बोलेंगे? कोलिनर्जिक बोलेंगे या एड्रीनर्जिक बोलेंगे या न्यूरोजेनिक बोलेंगे या मायोजेनिक बोलेंगे, ठीक है। तो आपको कमेंट करके बताना है, जल्दी से कमेंट करते जाएं आप। किस टाइप का heart होगा आपको कमेंट करके बताना है। सेव, सेवन क्वेश्चन हम देख रहे हैं, सेवन का सुगना डी बता रहे हैं, तबस्सुम डी बोल रहे हैं, पूजा आर्या डी बता रहे हैं, यानी कि मायोजेनिक बता रहे हैं वो। कमेंट करते जाइए आप। चलिए सुशील कटारा डी बोल रहे हैं। चलिए इसका जो राइट आंसर जो होगा वो डी है, मायोजेनिक, है ना। बायो में आपको एक ये कुछ जो स्पेशल टर्मिनोलॉजी जो होती है उसकी वो हमेशा आपको ध्यान में होनी चाहिए, उससे आपका आपकी जो साइंस है या बायो आप जो पढ़ रहे हैं वो ईजी हो जाएगी। जैसे यहाँ पे एक वर्ड आया मायो, मायो का मतलब होता है मसल्स, है ना, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। human का जो heart होता है वो मायोजेनिक ही होता है, यानी कि हमारे जो ऐसे नोड से हृदय के आवेग, आवेग जो प्राप्त प्रारंभ हो रहा है वो heart से ही स्टार्ट हो रहा है ना, तो मायोजेनिक heart हो जाएगा, ठीक है। कुछ जो जंतु होते हैं जैसे कि इंसेक्ट वगैरह होते हैं, उसमें क्या होता है, उसमें नर्व, नर्वस सिस्टम कंट्रोल करता है, ठीक है, बॉडी को, तो वो न्यूरोजेनिक हो जाएगा, ठीक है। कोलिजेनिक, जेनिक और एड्रीनेल, एड्रिनल जो हार्मोन होता है वो उससे कंट्रोल होगा, तो फिर एड्रीनोजेनिक हो जाएगा, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। आज की क्लास का एट्थ क्वेश्चन हम ले रहे हैं। Heart beat can be initiated by, heart हृदय गति जो है के द्वारा शुरू हो सकती है ना। अगर अभी तक की क्लास अब आपने ध्यान से सुनी है तो इसका आंसर बिल्कुल इजीली आप बता दोगे, मैंने दो तीन बार तो बता ही दिया आज के सेशन में। फर्स्ट जो, अ, ऐसे नोड यानी कि साइनो ऑरिकुलर नोड के द्वारा, एट्रियोवेंट्रिकुलर नोड के द्वारा, या सोडियम आयन के द्वारा, या पुरकिंजे फाइबर, है ना। आपको कमेंट करके बताना है। एट्थ क्वेश्चन हम ले रहे हैं, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। एट्थ का आंसर आप बताइए। एट्थ क्वेश्चन का आंसर सुगना ए बता रहे हैं, साइनो ऑरिकुलर नोड, है ना। heart बीट जो होती है हमारी वो बता रहे हैं ऐसे नोड से स्टार्ट होती है। चलिए बाकी स्टूडेंट भी जल्दी से कमेंट करके बताइए, सबके कमेंट्स में देख रहा हूँ यहाँ पे। तबस्सुम ए बता रहे हैं यहाँ पे, रचना डी बोल रहे हैं, पूजा प्रजापति ए बता रहे हैं, पूजा आर्या ए बोल रहे हैं, पूजा प्रजापति ए बता रहे हैं। कमेंट करते जाए आप। heart बीट के बारे में पूछा, हमारी जो heart बीट है वो जनरेट कहाँ से हो रही है, एसए नोड से हो रही है, एवी नोड से हो रही है, या सोडियम आयन आयन से हो रही है, या पुरकिंजे फाइबर से हो रही है। आपको कमेंट करके बताना है। अभी तक की क्लास में मैंने दो या तीन बार तो बता ही दिया है, अगर आपने ध्यान से सुना होगा तो इजीली आप बता देंगे। चलिए देखते हैं, heart का वही डायग्राम वापस बना रहा हूँ मैं, फोर्थ चैम्बर है ना, ठीक है। रवि लवी, रवि लवी, ठीक है। यहाँ पे एक नोड होता है, उसको बोलते हैं एसए नोड, ठीक है। फिर यहाँ पे एक नोड होता है, उसको बोलते हैं एवी नोड। फिर यहाँ पे होता है पुरकिंजे फाइबर होते हैं, सॉरी बंडल ऑफ his होता है, है ना, और फिर पुरकिंजे फाइबर, ठीक है। तो यहाँ से स्टार्ट होती है, तो एसए नोड यानी कि साइनो ऑरिकुलर, ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, है ना। ऑलमोस्ट सबका सही है। चलिए गुड, वेरी गुड, आगे बढ़ते हैं। आज की सेशन का नाइन्थ क्वेश्चन हम ले रहे हैं। ऑक्सीजन युक्त रक्त ले जाती है ना, oxygenated blood is carried, oxygenated blood किसके द्वारा प्रवाहित किया जाता है? ऑप्शन ए पल्मोनरी वेन, फुसफुस सिरा, ऑप्शन बी पल्मोनरी आर्टरी के द्वारा, ऑप्शन सी रीनल वेन के द्वारा, और option D hepatic portal vein के द्वारा। ये भी एक अच्छा शानदार क्वेश्चन है। बताइए नाइन्थ का आंसर आपको बताना है, इसमें से कौन सी जो वेन या आर्टरी है जिसमें क्या होता है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड होगा, है ना। ऑक्सीजनेटेड ब्लड का मतलब उसमें वो ब्लड जिसमें ऑक्सीजन डिजोल्व हो, है ना। उसका आंसर बताना आपको, pulmonary vein, pulmonary artery, renal vein या हेपेटिक पोर्टल वेन। बताइए जल्दी से, नाइन्थ का आंसर बताना आपको।
कमेंट करते जाएं आप। तबस्सुम का कमेंट आज आ गया है, तबस्सुम ए ऑप्शन बता रहे हैं, पल्मोनरी वेन, है ना। ऑक्सीजनेटेड ब्लड किसके द्वारा कैरिड किया जाता है? पल्मोनरी वेन बता रहे हैं वो आंसर। गुड। सुगना ए बता रहे हैं। जल्दी से जल्दी आप कमेंट करते जाइए। आपको बताना है इसमें ऑक्सीजनेटेड ब्लड किसके द्वारा प्रवाहित किया जा रहा है ना। चार ऑप्शन आपके सामने है, आपको जल्दी से कमेंट करके बताना है। पूजा आर्या ए बता रहे हैं, सुशील कटारा बी बोल रहे हैं। चलिए देखते हैं। पल्मोनरी वेन है ना, इसका जो राइट आंसर जो होगा वो तो ए है, यानी कि पल्मोनरी वेन, ठीक है। आपको एक कॉन्सेप्ट हमेशा ध्यान रखना है कि जो आर्टरी दो, जो blood vessel heart है, heart पंपिंग ऑर्गन है, पूरी बॉडी में जो ब्लड का सर्कुलेशन या पंपिंग का काम कौन कर रहा है? heart कर रहा है, ठीक है। फिर बात करते हैं blood vessel. Blood vessel जो होती है वो कितने टाइप की होती है? मेनली दो टाइप की होती है, है ना। देखिए blood vessel जो मेनली दो मेजर होती है ना, दो तो मेजर होती है। फर्स्ट आर्टरी, ठीक है, आर्टरी, ठीक है। दूसरी होती है वेंस, ठीक है, और तीसरी जो होती है कैपिलरीज, ठीक है। ये इन्हीं का छोटा पार्ट होती है ना, माइन्यूट जो पार्ट जो होती है वो इन्हीं का पार्ट होती है, ठीक है। आपको इन दोनों का कॉन्सेप्ट समझना ध्यान से। आर्टरी क्या होती है? इसको हिंदी में बोलते हैं धमनी, धमनी, और इसको बोलते हैं शिरा, ठीक है। एक हिंट दे रहा हूं आपको, पूरा कॉन्सेप्ट ही क्लियर हो जाएगा। सिंपल सा हिंट है, आपको ध्यान रखना है। धमनी लाल सीधा साधा कपट नहीं करता है, है ना। आप हिंट नोट भी कर सकते हैं। धमनी लाल सीधा साधा, सीधा साधा कपट नहीं करता है, कपट नहीं करता है, नहीं करता है, है ना। ये आपको हिंट नोट करना है, ठीक है। धमनी, धमनी लाल सीधा साधा कपट नहीं करता है। अब इसमें कॉन्सेप्ट क्या है देखिए, धमनी जो होती है वो गहराई में होगी, हाथ में जो ऊपर की साइड जो आपको दिख रही है ये वेंस होती है, ठीक है। धमनी हमेशा गहराई में होगी, ठीक है। और इसमें क्या होगा, हमेशा ऑक्सीजनेटेड ब्लड होगा, इसलिए इसका कलर कैसा होगा, रेड होगा, है ना। ब्लड का कलर रेड हीमोग्लोबिन के कारण होता है, पता ही होगा आपको, ठीक है। तो धमनी में शुद्ध रक्त होता है और इसका जो कलर होता है कैसा होता है, रेड होता है, ठीक है। और ये सीधी सादी होती है, कपट नहीं, कपट नहीं का मतलब इसमें कपाट, वॉल्व जो होता है ना, वॉल्व को हिंदी में बोलते हैं कपाट, ठीक है। तो वॉल्व इसमें एब्सेंट होंगे, धमनी में कोई वॉल्व नहीं होता है, ठीक है। तो धमनी लाल सीधा साधा कपट नहीं करता, मतलब धमनी में, धमनी गहराई में होगी, उसकी वॉल जो होती मोटी होगी, लाल कलर की होगी, और उसमें वॉल नहीं होगी। ये पूरा कॉन्सेप्ट आपको ध्यान रखना है। तो इसका उल्टा जो होगा वो शिरा पे लागू होगा, है ना। तो शिरा जो होती है वो सरफेस पे होती है, जो हाथ में जो दिख रही है, बॉडी में जो दिखती है वो शिराएं होगी, और इसमें कपाट यानी कि वॉल्व पाए जाते हैं। और वॉल्व मैंने थोड़ा थोड़ी देर पहले ही बताया था, वॉल्व किसके लिए होता है कि जो ब्लड का जो बैक फ्लो नहीं हो उसके, उसको रोकने के लिए, बैक फ्लो है ना, बैक फ्लो को रोकने के लिए कि ब्लड अगर जा रहा है तो उसको वापस रिटर्न नहीं आए, उसके लिए वॉल्व होते हैं, ठीक है, ऐसे दरवाजे होते हैं तो ताकि ब्लड आगे ही जाए, है ना। कैपिलरीज इनके ही माइन्यूट पार्ट पार्ट होता है ना। तो ये कॉन्सेप्ट, बट इसमें यहाँ तक समझ में आ गया। फिर आप देखिए कि लेकिन दो जगह अपवाद होते हैं ना। एक तो पल्मोनरी जो है, पल्मोनरी आर्टरी है ना, पल्मोनरी आर्टरी और पल्मोनरी वेन, पल्मोनरी वेन इसमें उल्टा होता है, ये ध्यान रखना। पहले तो वो कॉन्सेप्ट समझ में आ गया, अब यहाँ समझिए कि आर्टरी में हमेशा शुद्ध होता है, बट पल्मोनरी आर्टरी में डीऑक्सीजनेटेड यानी कि अशुद्ध रक्त होगा। अशुद्ध का मतलब CO2 वाला, सिंपल सा ध्यान रखो। और इसमें कौन सा होगा, O2 वाला, ठीक है। और अम्बिलिकल वेन, अम्बिलिकल जो भ्रूण में होती है ना, अम्बिलिकल वेन में भी उल्टा होगा, है ना, ऑक्सीजन वाला होगा, और आर्टरी में कौन सा होगा, CO2 वाला, ठीक है। तो ये पूरा कॉन्सेप्ट आपको ध्यान रखना है। चलिए, अच्छा क्वेश्चन था, आगे बढ़ते हैं, है ना। नाइन्थ ले लिया था अपन ने, टेंथ की तरफ बढ़ते हैं। देखिए आज की क्लास का टेंथ क्वेश्चन हम ले रहे हैं। पुरकिंजे जो फाइबर आर जो होते हैं स्पेशल टाइप है ना, कि कौन से टाइप के फाइबर्स होते हैं। फर्स्ट ऑप्शन जो देखा मसल फाइबर है ना, जो लोकेटेड होते हैं हार्ट में, पेशी तंतु है जो कि हृदय में पाए जाते हैं, सेरिब्रम में पाए जाने वाले तंत्रिका तंतु है, या फिर अस्थियों को जोड़ने वाले संयोजी ऊतक है, या फिर रेटिना से ऑप्टिक नर्व में जाने वाले संवेदी तंतु। आपको जल्दी से कमेंट करके बताना टेंथ का क्वेश्चन आंसर। पुरकिंजे फाइबर के बारे में पूछा है ना, पुरकिंजे फाइबर के बारे में बताइए। पुरकिंजे फाइबर के बारे में आपको बताना है, जल्दी से कमेंट करके बताइए किस टाइप के फाइबर होते हैं। टेंथ का आंसर तबस्सुम ए बोल रहे हैं, सुगना ए बता रहे हैं, रचना कलाल ए बोल रहे हैं, यानी कि मसल फाइबर जो होते हैं पुरकिंजे फाइबर, वो मसल फाइबर बता रहे हैं। बाकी स्टूडेंट भी कमेंट करके बताते जाएं। पूजा आर्या ए बता रहे हैं।
चलिए देखते हैं। इसका जो आंसर है वो फर्स्ट ही है ना, मसल फाइबर होते हैं। पुरकिंजे जो फाइबर होते हैं वो कौन से होते हैं? मसल फाइबर होते हैं और heart में होते हैं, है ना। फर्स्ट आंसर हो जाएगा सभी का राइट है ना, वेरी गुड। चलिए आगे बढ़ते हैं। इलेवंथ है ना, इलेवंथ क्वेश्चन आज की क्लास का, the tricuspid wall है ना, वापस से वॉल के बारे में पूछा है जो मैंने अभी बताया, दो तीन बार तो बता ही दिया आपको, है ना। ट्राइकस्पिड वॉल जो है वो कहाँ पे होता है ना, present at the origin of, कहाँ पे होता है? त्रि, त्रिकपाट है ना, हिंदी में बोलते हैं त्रिकपाट या ट्राइकस्पिड वॉल में उस उप-, उत्पत्ति स्थान पर पाया जाता है। कहाँ पे पाया जाता है? एक चीज़ मैं आपको यहाँ पे सजेस्ट करूँगा कि जितने भी जो टर्मिनोलॉजी है वो आप इंग्लिश में ज़रूर याद रखें, है ना। आजकल क्या होता है एग्जाम में ऐसे लिख दे, जैसे हिंदी, हिंदी का जो आप अगर हिंदी मीडियम से भी दे रहे हैं तो उसमें ऐसे लिख देंगे, ट्राइकस्पिड को वो ऐसे लिख देंगे, ट्राई कस्पिड, कस्पिड, है ना। अग-, अगर आपको इंग्लिश में नहीं पता तो फिर आप कुछ कर ही नहीं पाएंगे, तो आपको इंग्लिश टर्मिनोलॉजी भी ध्यान में होनी चाहिए, है ना। तो आपको बताना ट्राइकस्पिड वॉल की उत्पत्ति स्थान बताना है, कैरोटिक आर्क में होगा, पल्मोनरी आर्क में, या फिर ट्रंकस आर्टेरियोसस या सिस्टमिक आर्क, है ना। कमेंट करके बताइए इलेवन का आंसर। कमेंट करते जाए आप इलेवेंथ क्वेश्चन आज की क्लास का। ट्राइकस्पिड वॉल के बारे में पूछा है। फर्स्ट कमेंट आ गया है, सुगना का आया है, वो बता रहे हैं इलेवन का सी, यानी कि ट्रंकस आर्टेरियोसस बता रहे हैं वो। बाकी स्टूडेंट भी कमेंट करके बताते जाएं जल्दी से। इलेवन सुगना का कमेंट ही आया अभी तक तो। चलिए देखते हैं। ट्राइकस्पिड जो वॉल होते हैं उसकी जो उत्पत्ति स्थान जो होती है वो पल्मोनरी आर्क होता है ना। इसका राइट जो आंसर होगा वो बी होगा। पल्मोनरी आर्क का मतलब होता है आर्टरी, है ना, पल्मोनरी आर्टरी, आर्क का मतलब होता है आर्टरी, ठीक है। सिस्टमिक जो आर्टरी होती है वहाँ पे तो, अ, कौन से वॉल होते हैं? सेमी लूनर, है ना, सेमी लूनर कभी डिटेल में पढ़ेंगे तो मैं बताऊंगा आपको, सेमिलुनर वाल होता है। फिलहाल इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो पल्मोनरी आर्क है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। आज की क्लास का ट्वेल्थ क्वेश्चन, पेरिकार्डियम व पेरिकार्डियल द्रव सहायता करता है। आपको बताना पेरिकार्डियल या पेरिकार्डियल जो द्रव जो होता है वो सहायता करता है, क्या करता है? फर्स्ट ऑप्शन है हृदय के आघातों से रक्षा और चिकना और नम बनाते में बनाने में हेल्प करता है, या बी ऑप्शन रक्त की पंपिंग करता है, या सी वाला जो है वो विभिन्न भागों में रक्त ग्रहण करने में, या फिर नन ऑफ दिस, है ना। जल्दी से कमेंट करके बताइए, ट्वेल्थ का आंसर बताना आपको। पेरिकार्डियल और पेरिकार्डियम द्रव, है ना। कार्डियो मैंने पहले के एक सेशन में बताया था, कार्डियो वर्ड हमेशा heart से रिलेटेड होगा, है ना। एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, कार्डियो वर्ड जो होता है वो heart से रिलेटेड होता है, heart, है ना। पेरिकार्डियल द्रव क्या करता है आपको बताना है। फर्स्ट कमेंट सुगना का आ चुका है, ए बता रहे हैं, तबस्सुम ए बोल रहे हैं, कमेंट करते जाएं जल्दी से। चलिए देखते हैं इसका जो फर्स्ट आंसर जो होगा वो फर्स्ट ही है, है ना। पेरिकार्डियल जो द्रव क्या करता है, प्रोटेक्शन का काम करता है, प्रोटेक्टिंग heart फ्रॉम फ्रिक्शन, घर्षण से बचाता है, शॉक, बाहर बाहर के कोई झटके या कोई लगातार heart में पंपिंग कर रहा है तो उससे क्या होगा, फ्रिक्शन होगा, तो वो उस फ्रिक्शन से भी बचा रहा है, और बाहर से कोई शॉक वगैरह लग रहा है उससे, है ना, और नम नम बनाने से भी बता, बचा बचाता है। तो इसका आंसर जो हो जाएगा वो ए होगा, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है ये भी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं आज का। फोर्टीन आ गया, थर्टीन शायद पीडीएफ में ऐड नहीं हुआ, कोई बात नहीं। फोर्टीन क्वेश्चन देखते हैं। Blood leaving lungs is rich in, है ना, फेफड़ों से निकलने वाले रक्त में अधिकता होती है, आपको बताना है। जल्दी से कमेंट करके बताइए, फेफड़ों से निकलने वाले रक्त में, मतलब कि वही डायग्राम वापस रवि लवी वाला पूरा डायग्राम याद कीजिए आप। ब्लड एक बार लंग्स में गया, लंग्स से होके गुजरा तो फिर उसमें क्या अधिकता होगी, किस चीज़ की, ऑक्सीजन ज़्यादा होगी, हीमोग्लोबिन ज़्यादा होगा, या सी ओ टू ज़्यादा होगी, या फिर मोर नंबर ऑफ आरबीसी, क्या चीज़ ज़्यादा होगी उसमें, कमेंट करके बताइए जल्दी से। ब्लड एक बार लंग्स से होकर गुजर गया है तो उसमें क्या चीज़ की मिक्सिंग हो जाएगी या क्या चीज़ की अधिकता हो जाएगी। फोर्टीन का आंसर बताना है आपको, जल्दी से कमेंट करके बताइए। अच्छा क्वेश्चन है ये भी।
सुगना ए बता रहे हैं, तबस्सुम ए बता रहे हैं, बिल्कुल सही है ना। ऑक्सीजन की अधिकता होगी, सिंपल है। अभी अपन ने पूरा कॉन्सेप्ट भी समझा था कि जो ब्लड में heart का काम क्या है, पंपिंग का काम है, और ऑक्सीजन कौन मिक्स कर रहा है, अपन रेस्पिरेशन के थ्रू CO2 बाहर छोड़ रहे हैं और ऑक्सीजन अंदर जा रही है, तो ऑक्सीजन उसमें मिक्स हो जाएगी, ठीक है। चलिए आगे आगे वाला क्वेश्चन देखते हैं हम। फिफ्टीन क्वेश्चन देखिए, हृदय का पेस मेकर स्थित होता है। पेस मेकर मतलब कि जो हार्ट बीट जो है वो उस लगातार बनी रहे, पेस को बनाने वाला पेस मेकर है ना, वो कहाँ पे स्थित होता है आपको बताना है। फर्स्ट ऑप्शन है दाहिने आलिंद की भित्ति में यूस्टेचियन कपाट के पास, बी ऑप्शन है आंतरालिंद पट्टी पर, सी ऑप्शन है आंतरनिलय पट्टी पर, या फिर बाएँ आलिंद की भित्ति में पल्मोनरी शिराओं के द्वार के पास। जल्दी से कमेंट करके बताइए। फिफ्टीन क्वेश्चन पे आ गए हम। बिल्कुल सही पूजा, आपका भी आंसर सही था, फोर्टीन का ये गुड। बताते जाइए। नेक्स्ट फिफ्टीन क्वेश्चन पे आ चुके हैं हम। फिफ्टीन का आंसर बताइए। पेस मेकर, पेस मेकर आपको पता ही होगा, पेस को बनाने वाला हार्ट बीट जो है वो, ये क्वेश्चन भी मैंने अभी बताया था, वही है, है ना, अगर आपने ध्यान से सुना होगा। चारों चैम्बर्स हैं, चैम्बर में पेस मेकर कहाँ पे है, पेस मेकर की वो पोजीशन आपको बतानी है, ठीक है। फिफ्टीन का आंसर बताइए जल्दी से। तबस्सुम ए बता रहे हैं, जल्दी से बताइए। सुशीला कटारा ए बोल रहे हैं, तो इसका राइट आंसर ए ही है दोस्तों, है ना। वॉल जो होती है राइट एट्रियम, जैसे आपने डायग्राम देखा ही था रवि लवी वाला, स्टार्ट किया था मैंने रवि, है ना, रवि, तो यहाँ से स्टार्ट किया था एस ए नोड, है ना, एस ए नोड ही तो उसी को तो बोलते हैं पेस मेकर, तो यहाँ पे होता है ना। तो राइट एट्रियम जो होता है उस, और वहाँ पे यूस्टेकियस यूस्टेचियन वो कपाट के पास में होता है, ठीक है। इसका ए ऑप्शन हो जाएगा, सही जवाब है, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, सिक्सटीन क्वेश्चन लेते हैं आज का। ड्यूरिंग सिस्टोल, प्रकुंचन के समय क्या होता है? आलिंद व नीले साथ साथ सिकुड़ते हैं, बी ऑप्शन आलिंद और नीले, आलिंद और नीले सिकुड़ते हैं पर साथ नहीं है ना, सेपरेटली सिकुड़ते हैं। ऑप्शन सी है केवल आलिंद सिकुड़ते हैं, या ऑप्शन डी केवल नीले सिकुड़ता है, है ना। आपको बताना है फिफ्टीन क्वेश्चन। सिस्टोल के समय क्या होता है ना, सिस्टोल मैंने बताया था दो चीजें होती है, सिस्टोल और डायस्टोल, मतलब कॉन्ट्रेक्शन और रिलैक्सेशन, ठीक है। Heart में देखो पंपिंग करनी है तो कॉन्ट्रेक्शन होगा, फिर रिलैक्सेशन, कॉन्ट्रेक्शन रिलैक्सेशन, तो डायस्टोल, सिस्टोल डायस्टोल, सिस्टोल डायस्टोल, लगातार ये प्रोसेस चलती रहती है। अब ये पूछ रहा है सिस्टोल के टाइम पे क्या होता है ना, सिस्टोल के टाइम पे आलिंद और नीले साथ सिकुड़ते हैं या अलग अलग सिकुड़ते हैं, या फिर केवल आलिंद या केवल नीले। हाँ कमेंट करके बताइए जल्दी से, सिक्सटीन का आंसर बताना है आपको।
सुगना का कमेंट आ गया है, वो बता रहे हैं ए ऑप्शन बोल रहे हैं, यानी कि आलिंद और नीले साथ साथ सिकुड़ते हैं, है ना, ए बोल रहे हैं वो। बाकी स्टूडेंट भी कमेंट करते जाएँ जल्दी से। चलिए देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। इसका आंसर है बी ऑप्शन, इसका राइट आंसर होगा। दोनों साथ साथ नहीं सिकुड़ते, सेपरेटली होता है ना, आलिंद और नीले कॉन्ट्रैक्ट सेपरेटली, है ना। इसका जो राइट आंसर होगा वो बी होगा, है ना, सेपरेटली होगा। पहले एट्रियम में कॉन्ट्रेक्शन होता है, फिर वेंट्रिकल में होता है, ठीक है। तो इसका बी ऑप्शन राइट होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सेवनटीन, स्तनी के हृदय का दायां आलिंद रुधिर प्राप्त करता है ना। दायां आलिंद जो होता है यानी कि आर ए, है ना, दायां आलिंद कहाँ से रुधिर प्राप्त करता है ये आपको बताना है, ठीक है। डायग्राम वही मोस्ट इंपोर्टेंट डायग्राम मैंने जो स्टार्टिंग में बताया, आर ए आर वी, है ना, रवि लवी वाला, रवि और लवी वाला डायग्राम अल्टरनेट में आपको मिलाना है, है ना। फर्स्ट वाले में बॉडी बीच में आ जाएगी, सेकंड वाले में लंग्स बीच में आ जाएगा, ठीक है। ये पूछ रहा है कि स्तनी के हृदय का दायां आलिंद रुधिर प्राप्त करता है। दायां आलिंद मतलब ये वाला जो है राइट एट्रियम कहाँ से ब्लड को गेन कर रहा है, ठीक है, किसके थ्रू। फर्स्ट ऑप्शन है साइनस वेनस यानी कि शिरा कोटर, बी ऑप्शन है पल्मोनरी वेन फुसफुस शिरा से, सी ऑप्शन है प्री केवल अग्र महाशिरा से, या फिर प्री एंड पोस्ट केवल अग्र तथा पश्च महाशिरा से। जल्दी से कमेंट करके बताइए। सेवनटीन क्वेश्चन पे आ चुके हैं हम। अच्छा क्वेश्चन है ये भी, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, बहुत सारे एग्जाम में पूछा गया है ये भी। आपको बताना है कि राइट ओरिकल जो है वो मैमेलियन heart में ब्लड कहाँ से प्राप्त करेगा, है ना। R A R V Ravi Lavi R A, है ना, आर ए में जो ब्लड आ रहा है वो कहाँ से आ रहा है, ठीक है, ये आपको बताना है। जल्दी से ऑप्शन पढ़िए और बताइए। सेवनटीन का डी बता रहे हैं सुगना, यानी कि प्री एंड पोस्ट केवल, है ना। चलिए बाकी स्टूडेंट भी कमेंट करते जाइए। चलिए देखते हैं इसका राइट आंसर यही है, डी है ना, प्री एंड पोस्ट केवल, ठीक है। आपको यहाँ पे ध्यान रखना प्री और पोस्ट केवल जो होता है, प्री केवल जो होता है केवल का मतलब वो जो होता है वो होता है एस वी सी, और पोस्ट केवल जो होता है इसका मतलब होता है आई वी सी। इसका एस वी सी की फुल फॉर्म जो होती है सुपीरियर वेना केवा और इंफीरियर वेना केवा। देखो वेना केवा क्या होती है, अभी थोड़ी देर पहले blood vessel की बात करी थी, धमनी और शिरा होती है, आर्टरी और वेन होती है। वेन में भी जो दो सबसे बड़ी वेन जो होती है इसको बोलते हैं सुपीरियर वेना केवा और इंफीरियर वेना केवा। बॉडी के जो अपर पार्ट से जो ब्लड ला के heart में डाल रही है उसको बोलते हैं सुपीरियर, ऊपर है ना इसलिए सुपीरियर। और बॉडी के लोअर पार्ट नीचे से जो ब्लड ला के heart में डाल रही है उसको बोलते हैं इंफीरियर वेना केवा, ठीक है। आपको एक चीज़ और उसमें हिंट धमनी लाल सीधा साधा वो तो बताया मैंने, और वहाँ से एक चीज़ और याद रख सकते हो, आर्टरी में ए आता है, ए का मतलब अवे फ्रॉम heart, आर्टरी हमेशा ब्लड को दूर ले जाती है ना, ये भी एक और हिंट आप ध्यान में रख सकते हैं। और यहाँ पे देखो प्री और पोस्ट केवल ऊपर की बॉडी से जो ब्लड ला रही है उसको, वो जो बड़ी शिरा है उसको बोलते हैं सुपीरियर, क्योंकि ऊपर वाले पार्ट से ला रही है, और लोअर पार्ट से जो ला रही है उसको बोलते हैं इंफीरियर, है ना, आईवीसी। तो ये दोनों ला के ब्लड कहाँ पे डालती है, आर ए में, है ना। तो यही तो अपना है क्वेश्चन, ठीक है। चलिए अच्छा क्वेश्चन है, आगे बढ़ते हैं। 18 क्वेश्चन देखिए, रक्त परिसंचरण तंत्र का कौन सा भाग हृदय को रक्त की आपूर्ति करता है? आपको बताना परिसंचरण तंत्र का कौन सा भाग हृदय को रक्त की आपूर्ति करता है? कोरोनरी, पोर्टल, पल्मोनरी, सिस्टमिक, है ना। जल्दी से कमेंट करके बताइए 18 क्वेश्चन आज का। Which part of the circulatory system serve to supply blood to heart, है ना, heart में सप्लाई करता है कौन सा पार्ट, है ना। जल्दी से कमेंट करिए। परिसंचरण तंत्र का कौन सा भाग हृदय को ब्लड सप्लाई करता है, आपको बताना है ना। कोरोनरी, पोर्टल, पल्मोनरी, सिस्टमिक। अभी थोड़ी देर पहले मैं बोला था कुछ टर्मिनोलॉजी आपके दिमाग में होनी चाहिए, उससे क्या होगा आपके कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाएगा और पूरा चीज़ें आपको समझ में आने लग जाएगी, है ना। तो वही है, इसमें चारों ही टर्मिनोलॉजी अगर आपको पता है तो इसका आंसर आप बता सकते हो सीधा, और टर्मिनोलॉजी नहीं पता तो थोड़ा सा थोड़ी सी दिक्कत हो जाएगी आपको। चलिए बताइए 18 का आंसर। सुगना का आंसर आ गया है सी, बता रहे हैं वो पल्मोनरी। बाकी स्टूडेंट भी जल्दी से जल्दी कमेंट करते जाइए और बताते जाइए क्या आपको लग रहा है इसका आंसर क्या हो सकता है। बिल्कुल टर्मिनोलॉजी बेस पे आंसर है ये, सिंपल। आपको बताना है जो ब्लड heart को जो ब्लड आ रहा है किसके थ्रू आ रहा है ना, सप्लाई जो हो रही है वो किसके थ्रू हो रही है।
चलिए देखते हैं। कोरोनरी है ना, कोरोनरी वर्ड जो होता है वो heart से रिलेटेड होता है। कोरोनरी वर्ड जो होता है heart से रिलेटेड होता है, ठीक है। जैसे कार्डियक वर्ड होता है वो heart से रिलेटेड होता है। पल्मोनरी वर्ड जो होता है वो होता है लंग्स से रिलेटेड, ठीक है। पोर्टल जो वर्ड होता है वो होता है लीवर से रिलेटेड, है ना, पोर्टल लीवर से। और सिस्टमिक का मतलब होता है बॉडी से रिलेटेड होता है ना, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो सिंपल इसका आंसर हो गया कोरोनरी हो जाएगा ना, फर्स्ट आंसर हो जाएगा। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। 19 क्वेश्चन देखिए, किस भाग में लसिका तंत्र तथा रुधिर परिसंचरण तंत्र मिलते हैं? In which region the lymphatic system and blood circulatory system meet, है ना। आपको बताना है कौन से भाग में लसिका तंत्र और ब्लड circulatory system जो दोनों मिल जाते हैं। First option liver, B option pre caval, है ना। प्री केवल का अभी मैंने बताया था एसवीसी बोलते हैं ना, सुपीरियर वेना केवा, या पल्मोनरी आर्टरी, या फिर सिस्टमिक आर्क, है ना। आर्क का मतलब आर्टरी होता है, आर्क का मतलब आर्टरी। चलिए जल्दी से कमेंट कर, करते जाएँ। 19 का आंसर आपको बताना है। आज के सेशन का सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, इसके बाद एक लास्ट क्वेश्चन और है, बने रहिए हमारे साथ। कल के सेशन में हम सेल बायोलॉजी के 20 अच्छे क्वेश्चन लेंगे, तो आप जुड़े रहिए। साढ़े चार बजे हम जुड़ेंगे कल भी। बताइए 18 का 19 का आंसर बताइए, कमेंट करते जाइए जल्दी से। इसका जो राइट आंसर जो होगा जल्दी से कमेंट करिए। चलिए कुछ सेकंड और दे रहा हूँ आपको। किस भाग में लसिका तंत्र और रुधिर परिसंचरण तंत्र मिल जाते हैं ना, इसका जो राइट आंसर है वो बी होगा, है ना। एसवीसी वाले जो पार्ट में लसिका तंत्र और रुधिर परिसंचरण दोनों तंत्र मिल जाते हैं, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या होगा, बी हो जाएगा। चलिए आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से किस एक के सिवा सभी हृदय दर को बढ़ाते हैं ना। आपको बताना है कि किसके अलावा सभी heart बीट को बढ़ा रहे हैं। Anoxia, moderate CO2 excess यानी कि CO2 में मध्यम वृद्धि, या फिर एलिवेटेड बॉडी टेम्परेचर, ठीक है, अधिक शारीरिक ताप, या फिर इंक्रीज इंट्राक्रेनियल प्रेशर, है ना। इनमें से किसके, मतलब आपको बताना है कि कौन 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 इस इसमें से कौन सा है जो heart बीट को नहीं बढ़ा रहा है, सिंपल इसका उल्टा, है ना। निम्न में से किस एक के सिवा, किस एक के सिवा, क्वेश्चन बहुत ध्यान से पढ़ना जरूरी है, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है एग्जाम में हम बहुत जल्दी में होते हैं और क्वेश्चन ध्यान से पढ़ नहीं पाते। तो आपको बताना किस एक के सिवा सभी heart दर बढ़ा रहे हैं, ठीक है, तो वो बताना है जो heart बीट को नहीं बढ़ाता है, सिंपल। बताइए लास्ट क्वेश्चन आज का।
जल्दी से कमेंट करके बताइए, आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन है, इसमें से चारों ऑप्शन में से कौन सा जो ऑप्शन है वो उसके कारण हार्ट बीट जो नहीं बढ़ती है ना। जल्दी से कमेंट करिए, आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन है। देखिए फर्स्ट ऑप्शन दे रखा है एनोक्सिया, है ना। एनोक्सिया क्या होती है? एनोक्सिया ऐसी कंडीशन होती है जिसमें ऑक्सीजन की कमी हो जाती है ना। तो इसमें ऑक्सीजन की कमी होगी तो अपने को ब्लड पूरी बॉडी को लगातार मेटाबॉलिज्म की प्रोसेस करनी है, उसको एनर्जी प्रोड्यूस करनी है, तो ऑक्सीजन लगातार उसको चाहिए। तो इसमें क्या होगा, एनोक्सिया वाली कंडीशन में ऑक्सीजन की कमी होगी तो हार्ट बीट बढ़ जाएगी, मतलब बॉडी जल्द हार्ट क्या करेगा, जल्दी जल्दी से पंप करेगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा पंपिंग हो पाए, है ना। तो ये वाला तो नहीं होगा, ठीक है, रॉन्ग हो गया। फिर मॉडरेट सी ओ टू, अगर सी ओ टू में वृद्धि होगी तो भी ब्लड हार्ट क्या होगा, फास्ट उसमें पंपिंग होगी, बीट फास्ट हो जाएगी उसकी, तो ये भी नहीं होगा। फिर elevated body temperature, body temperature जब बढ़ जाता है तब भी हार्ट बीट फास्ट हो जाती है, तो ये भी आंसर नहीं होगा। फिर increase intracranial pressure, intracranial cranial पे प्रेशर डालेंगे तो उससे कोई कुछ नहीं होगा हार्ट बीट पे, तो ये इसका आंसर राइट हो जाएगा, है ना। डी ऑप्शन जो होगा इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं कल के सेशन में, और कल हम सेल बायोलॉजी से रिलेटेड 20 अच्छे क्वेश्चन लेके आएँगे जो आगामी जितने भी जो एग्जाम आपके होने वाली है, चाहे लेब असिस्टेंट है, सेकंड ग्रेड, थर्ड ग्रेड है ना, जो भी आप प्रिपरेशन कर रहे हैं जिसमें साइंस का पोर्शन आ रहा है, आप अच्छे से प्रिपरेशन कर सकते हैं। बिल्कुल कॉन्सेप्चुअल हर एक चीज़ को बताई जा रही है आपको और आगे भी बताई जाएगी। तो डेली आप साढ़े चार बजे जुड़ जाइए हमसे, और वीडियो को अगर लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और चैनल को फॉलो कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन आता रहे, और वीडियो को आप शेयर भी कर सकते हैं। चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं कल।